जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली एक बहुत ही बेहतरीन टेबलेट के बारे में, जिससे हम Nurokind-LC tablet के नाम से जानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम Nurokind-LC tablet के बारे में सीख रहे हैं। यह जो Nurokind-LC tablet है यह अपने इस ब्रांड नेम से तो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, बट इसके अलावा एक दो कंपनियां इसको और अपने ब्रांड नेम दे करके बेचती है। तो अगर हम इसके सिमिलर कुछ ब्रांड नेम्स की बात करें तो उसमें आपको न्यूरोटैब एलसी टैबलेट और कैर्नी मैक प्लस टैबलेट है। तो ये दोनों इसके और पॉपुलर ब्रांड्स है, बट जो Nurokind-LC tablet है वह कुछ ज़्यादा ही पॉपुलर है। आप इजीली इसको Nurokind-LC के नाम से किसी भी मेडिकल स्टोर से परचेज करके प्रयोग में ले सकते हैं। ये जो सारे ब्रांड्स हैं, इन सारे ब्रांड्स के अगर हम इसके मूल कॉम्पोजिशन नेम की बात करें तो वह आपको लीवोकार्निटीन, साथ ही साथ मिथाइल कोबालामिन और फोलिक एसिड होता है। इसमें जो लीवोकार्निटीन है वह आपको 500 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में, साथ ही साथ जो मिथाइल कोबालामिन है वह आपको 1500 माइक्रोग्राम के स्ट्रेंथ में, और जो फोलिक एसिड है वह आपको 1.5 मिलीग्राम की अलग-अलग स्ट्रेंथ में आपको मिल जाती है। तो अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो Nurokind-LC tablet है इसका किस किस कंडीशंस को ठीक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। तो जैसा कि वीडियो के शुरू में हमने जाना कि इसका प्रयोग आपको विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। यदि कोई व्यक्ति जिसके बॉडी में विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की डिफिशियंसी हो गई है और व्यक्ति अपने डाइट के माध्यम से अपने जो शरीर है, बॉडी है, उसमें विटामिन्स और जो और न्यूट्रिएंट्स आते हैं उसकी पूर्ति नहीं कर पा रहा है डाइट के माध्यम से, तो वैसे पेशेंट को यह Nurokind-LC tablet रिकमेंड किया जाता है। जब कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के बॉडी में जब विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की डिफिशियंसी होती है तो वैसे व्यक्ति का जो बॉडी है वह प्रॉपर फंक्शंस नहीं कर पाता और साथ साथ बॉडी के ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा रुकावट आती है। तो वैसे कंडीशंस में भी जो डॉक्टर्स है यह आ, मतलब Nurokind-LC tablet रिकमेंड करते हैं। इसके अलावा कुछ केस है जैसे यदि कोई प्रेग्नेंट महिला है, साथ ही साथ यदि कोई बुजुर्ग व्यक्ति है और इसके अलावा कोई और पेशेंट जो कि लंबे समय तक बेड रेस्ट पे था और अब वह मतलब रिहेबिलिटेशन के द्वारा अपने नॉर्मल जीवन में वापस आ रहा है, तो वैसे व्यक्तियों को भी यह टैबलेट रिकमेंड किया जाता है। तो अगर हम ओवरऑल समझें तो इसका प्रयोग आप हर एक एज ग्रुप के लिए हर एक पेशेंट में कर सकते हैं, क्योंकि यह आपका एक मल्टीविटामिन टैबलेट्स है जो कि बहुत ही अच्छी टैबलेट है और विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की जो डिफिशियंसी हो रही बॉडी में उसको काफ़ी हद तक रिकवर कर देती है।
तो अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो Nurokind-LC tablet है इसकी क्या डोज और ड्यूरेशन होती है। तो सामान्यतः जो किसी एडल्ट व्यक्ति को अगर यह Nurokind-LC tablet रिकमेंड किया जाता है तो वैसे व्यक्ति को दिन में एक बार एक टेबलेट लेने की सलाह दी जाती है। ज़्यादातर इसे दूध के साथ लेने की सलाह दी जाती है, बट कुछ केसेज में डॉक्टर आपको हो सकता है दोनों टाइम, मतलब सुबह और शाम भी खाना खाने के बाद लेने की सलाह दे सकते हैं। वो आपकी कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है। और इसके अलावा आप इजीली इसको पानी के साथ भी प्रयोग में ले सकते हैं, बट दूध के साथ इसका जो इफ़ेक्टिव रिजल्ट है वह कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलता है, क्योंकि दूध के ज़रिए आपके बॉडी को थोड़ा और न्यूट्रिशंस एक्स्ट्रा मिलता है। और अब वीडियो के अगले हिस्से में अगर हम इस Nurokind-LC tablet के साइड इफ़ेक्ट्स की बात करते हैं तो वैसे इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं देखे जाते हैं, बट फिर भी अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो हो सकता है उसमें आपको नोजिया, वोमिटिंग जैसी समस्या देखने को मिल जाए, सर में थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है और इसके अलावा व्यक्ति के स्टूल से थोड़ी बहुत स्मेल आ सकती है और समटाइम्स कुछ केसेस में दस्त वगैरह जैसी शिकायत भी देखी जाती है। तो ये सब इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स है। अगर ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो आप इजीली दो से चार दिनों के लिए इस टेबलेट को लेना बंद कर दें, या फिर एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। हो सकता है तो डॉक्टर आपको कोई दूसरी टेबलेट रिकमेंड कर सकता है। और अब वीडियो के लास्ट में अगर हम इस Nurokind-LC tablet के सेफ्टी एडवाइस और प्रिकॉशंस की बात करें तो प्रिकॉशंस में मैं यही बताऊंगा कि आप इसका प्रयोग खुद से ना करें। अगर डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन आता है तब आप कर सकते हैं, बट फिर भी इतना है कि आप खुद से भी कर लें तो कोई इशू की बात नहीं है। बट हाँ, प्रेग्नेंट लेडीज़ वगैरह में आप खुद से प्रयोग में आ, मतलब खुद से परचेज करके प्रयोग में ना दें। तो I hope दोस्तों मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दिया हो इस Nurokind-LC tablet के बारे में। तो मिलता हूँ अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।